Hello Friends, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं बहुत ही टेस्टी Turai ki recipe share करने वाली हूँ जो आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक किलो तुरई ली हूँ। इसको Gilki, नेनुआ या फिर घेवड़ा भी बोलते हैं। तो एकदम नरम और सॉफ्ट वाले तुरई होने चाहिए। अब हम इनको छील लेंगे। तो पहले एक तुरई ऐसे हाथ में लेंगे और इनके दोनों किनारे ऐसे कट करके हटा देंगे। तो ऐसा करने से ना इनका छिलका अलग करने में सुविधा होती है। तो अब हम इनको अच्छे से छील लेंगे। तुरई, Gilki या फिर नेनुआ एक ऐसी सब्जी है ना जिसे सब कोई खाना पसंद नहीं करता है, लेकिन इसे टेस्टी तरीके से बनाया जाए ना तो बड़े तो बड़े क्या बच्चे भी उंगलियां चाट-चाट करके खाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, एक तुरई हम छील लिए। अब हम इनको एक अलग बर्तन में रख लेंगे और मैं एक और तुरई आपको छील करके दिखा देती हूँ। पहले दोनों किनारे कट कर लेंगे और इनको अच्छे से छील लेंगे। तो ऐसे दोनों किनारे कट कर देने से इनका छिलका बहुत ईजिली निकल जाता है और छीलने में हमको इनको परेशानी भी नहीं होती है। तो बस इनको बहुत ही केयरफुली छीलते जाएंगे और ये अच्छे से छिल जाएंगे। ये देखिए, इसी तरह से सभी तुरई को छील लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, सभी तुरई को छील करके हम तैयार कर लिए हैं। ये देखिए, तो अब हम इनको तीन से चार पानी अच्छे से धुल लेते हैं पहले। और ये देखिए फ्रेंड्स, हम इनको अच्छे से धुल करके भी रख लिए। तो अब हम इनको कट करेंगे। तो एक अलग बर्तन ले लेंगे और एक तुरई ऐसे हाथ में लेंगे और इनको ऐसे दो बार कट करेंगे। ऐसे तीन भाग करना है इनका और ऐसे पतला पतला स्लाइस कर लेंगे। आप चाहें तो अपने मनपसंद शेप में इनको कट कर सकते हैं, लेकिन ऐसे सब्जी जल्दी कटती है और देखने में भी सब्जी सुंदर लगती है। तो बस जो बड़ा तुरई है, मतलब जो थोड़ा चौड़ा है, उसमें तीन बार चीरा लगाएंगे ऐसे। ये देखिए, इसका चार भाग करेंगे और अब हम इनको ऐसे पतला पतला स्लाइस में कट कर लेंगे। आप अपने मनपसंद शेप में भी कट कर सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है कि सेम ऐसे ही कट करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से सभी तुरई को हम कट कर लिए हैं और आप देख सकते हैं सब्जी एकदम पतला पतला स्लाइस हुआ है। ये देखिए, और एकदम इनके छोटे पीसेज हो गए हैं। तो ऐसा करने से ना सब्जी बहुत ही अच्छे से गल जाती है और जल्दी पकती है। मैं एक किलो तुरई ली हूँ, लेकिन आप अपने ज़रूरत के हिसाब से तुरई कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको ज़रूरत हो। अब एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें डालेंगे सात से आठ छीली हुई लहसुन की कलियाँ, चार हरी मिर्च। ये हरी मिर्च तीखी कम है, अगर आपकी तीखी है तो दो से तीन डालिए और हरी मिर्च ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक छोटे साइज़ का प्याज रफली चॉप किया हुआ। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो एक मीडियम साइज़ के टमाटर ली हूँ मैं और इनको मैं रफली चॉप करके ऐड कर रही हूँ। और अब हम इसमें डालेंगे हमारा टेस्ट मेकर, जो हमारे Turai ki sabji को एकदम टेस्टी और चटपटा सा बना देगा। तो मैं यहाँ पे एक बड़ा चम्मच मूंगफली ली हूँ। तो ये भुना हुआ मूंगफली का दाना है, इसको मैं पहले ही तवा पर अच्छे से रोस्ट कर ली हूँ और ठंडा जब हो गया है तो इसका छिलका हटा ली हूँ। और साथ ही में डाल देंगे दो चम्मच पानी और इनको एकदम महीन पीस लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा पेस्ट रेडी है। मैं इसका टेक्सचर आपको दिखा देती हूँ कितना स्मूथ होना चाहिए। ये देखिए, देख रहे हैं ना, तो एकदम इनका टेक्सचर स्मूथ होना चाहिए, बिल्कुल ऐसे ही महीन पीसना है, दरदरा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो अभी इनको साइड में रखेंगे।
अब चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे, गैस ऑन करके इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो। और इसमें एक चम्मच ही तेल डालना है क्योंकि इस सब्जी को हमें एकदम हेल्दी तरीके से बनाना है। तेल गर्म होते ही इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच जीरा और आधा छोटा चम्मच सौंफ। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जैसे दोनों हल्का सा क्रैकर्स हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे एक छोटे साइज़ का ही बारीक कटा हुआ प्याज। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे। प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि इनका कलर चेंज ना हो जाए। फ्राई करते समय बार बार चलाते रहेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। ये देखिए, तो बस प्याज को इतना ही फ्राई करना है। अब हम गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और इसमें डालेंगे पीसा हुआ पेस्ट जो हम लोग पीस करके रखे थे। जार में थोड़ा सा पानी डाल करके क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे, इनको वेस्ट नहीं करना है। साथ ही में डाल देंगे आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत अच्छा आता है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर इनको ढक करके तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। बीच बीच में ढक्कन हटा हटा करके चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ अच्छे से कुक हों। तो देखिए फ्रेंड, तीन से चार मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं इनमें से तेल सेपरेट हो रहे हैं और ये बहुत ही अच्छे से कुक हो गए हैं। तो इनको एक बार और अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई तुरई। फ्रेंड्स, Turai ki sabji तो आप अनेकों बार खाए होंगे, हज़ारों बार खाए होंगे, पर इस तरह से बना करके देखिएगा सब उंगलियां चाट-चाट करके खाएंगे और बार बार तुरई आप ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो ही रखेंगे। पहले इन मसालों के साथ तुरई को दो से तीन मिनट भून लेंगे, उसके बाद नमक डालेंगे। बीच बीच में ऐसे चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ अच्छे से भुने। तो ऐसे इन मसालों के साथ ये तुरई भुन जाते हैं ना, तो इनका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और ये बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। तो देखिए फ्रेंड, दो से तीन मिनट हो गए मुझे इनको मीडियम टू लो फ्लेम पर भूनते हुए और आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं और ये थोड़े सॉफ्ट भी हो गए हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। तो मैं इसमें डाल दे रही हूँ आधा छोटा चम्मच नमक और अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम अभी इस टाइम हम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इनको ढक करके चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। तो इनमें से काफ़ी पानी रिलीज होगा, तो पहले इनको लो फ्लेम पर पकाएंगे ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। तो चार से पाँच मिनट हो गए मुझे इनको लो फ्लेम पर पकाते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इनमें से कितना पानी रिलीज हुआ है। तो बस इनको एक बार और अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं तुरई हमारी थोड़ी थोड़ी सॉफ्ट भी हो रही है। और अब हम इस टाइम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे। अब हम मीडियम फ्लेम पर ढक करके पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे और बीच बीच में ढक्कन हटा हटा करके चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे।
तो पाँच से सात मिनट हो गए मुझे इनको मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी super tasty super healthy Turai ki sabji बन के रेडी है। और आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से गल गई है। आप इनकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कितनी थिक हो गई है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक मुट्ठी बारीक कटा हुआ हरा धनिया और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए ना कितना आसान तरीका है तुरई बनाने का और ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनता है। इस तरह से ट्राई ज़रूर करें, आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ढक करके इनको दो मिनट तक छोड़ देंगे ताकि हरा धनिया का फ्लेवर अच्छे से सब्जी के अंदर तक चला जाए। उसके बाद हम इनको सर्व करेंगे। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी super tasty super healthy super delicious Turai ki sabji नए टेस्ट में बन के रेडी है। इस तरह से ट्राई ज़रूर करें, आपको और आपके फैमिली को बहुत पसंद आएगा। आप इसे रोटी, चावल, पराठा या पूरी सबके साथ सर्व करिए, ये बहुत टेस्टी लगते हैं। तो फ्रेंड्स रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आने पर लाइक करें, अपने ढेर सारे दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।